हेलो दोस्तों, welcome back to your channel. मेरा नाम है Shubham और दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस video को और देखते हैं हमारे यूडेमी के प्रीमियम कोर्सेज जो कि बिल्कुल आप फ्री में एनरोल करवा सकते हो, साथ ही में इनमें सर्टिफिकेट भी आप बिल्कुल फ्री में ले पाएंगे। सो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा कोर्स नंबर वन। एंड दोस्तों ये आता है हमारा कोर्स नंबर वन एंड इसका टाइटल आता है कोरियन फॉर कंप्लीट बिगिनर्स। तो दोस्तों अगर आपको फॉरेन लैंग्वेज सीखने में इंटरेस्ट है और फॉरेन लैंग्वेज में अगर आपको कोरियन लैंग्वेज सीखनी है तो ये कोर्स आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। एंड अभी के हिसाब से अगर हम टाइम की बात करते हैं तो आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं दोस्तों हमारे अगले कोर्स की तरफ। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर टू, टाइटल आता है complete will power course, build self control and good habits. तो दोस्तों अगर आपको सेल्फ डिसिप्लिन बिल्ड करने में इंटरेस्ट है, पर्सनल डेवलपमेंट वाली फील्ड में आपको इंटरेस्ट रहता है, गुड हैबिट्स डेवलप करने में आपका इंटरेस्ट रहता है, तो इस कोर्स में आप एनरोल करवा के इस पर्टिकुलर नॉलेज को काफ़ी अच्छे तरीके से गेन कर पाएंगे। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है बिल्कुल फ्री में इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं दोस्तों हमारे अगले कोर्स की तरफ। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर थ्री, टाइटल आता है आपका eliminate your insomnia now build strong sleep habits. तो दोस्तों अगर आपको स्लीपिंग हैबिट्स में दिक्कत आती है, प्रॉब्लम रहती है, तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा के इस जानकारी को गेन कर सकते हैं। और अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। एक बात मैं आप, आपको स्टार्टिंग में ही क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो कूपन कोड है जिनकी मदद से आपको ये कोर्स बिल्कुल फ्री में अवेलेबल हो रहा है, ये टाइम से पहले भी एक्सपायर हो सकता है, तो जितना जल्दी हो सके एनरोल करवा लेना। एंड उसके बाद आपके पास बिल्कुल लाइफ टाइम वाला एक्सेस रहेगा कोर्स का, जब चाहे कंप्लीट कर सकते हो, जब चाहे पढ़ सकते हो और सर्टिफिकेट आप बिल्कुल फ्री में ले सकते हो जैसे ही आप इस कोर्स को कंप्लीट कर लोगे। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर फोर, टाइटल आता है आपका complete inventory management in Microsoft Excel and Tally E R P nine. So दोस्तों अगर आप टैली ई आर पी नाइन पर काम करना चाहते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पर काम करना चाहते हैं और इन्वेंट्री मैनेजमेंट वाले काम में आपका इंटरेस्ट है तो इस कोर्स को आपको ज़रूर एनरोल करवाना चाहिए। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है बिल्कुल फ्री में इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर फाइव, टाइटल आता है आपका advance Microsoft Excel formulas and functions course 2021। So दोस्तों अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में एडवांस फंक्शंस एंड फार्मूला सीखने में इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर सिक्स, टाइटल आता है आपका complete management coaching course executive coaching. तो दोस्तों अगर आपको एचआर वाली फील्ड में इंटरेस्ट है, मैनेजमेंट कोचिंग कैसे करी जाती है, अगर इन सब कोर्सेज में आपका इंटरेस्ट रहता है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है अगर आपको इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करना है तो। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर सेवन, टाइटल आता है the complete लीडरशिप मास्टरी कोर्स। तो दोस्तों अगर आपको मैनेजमेंट वाली फील्ड में, लीडरशिप वाली फील्ड में इंटरेस्ट है, किसी भी बिजनेस में आप लीडरशिप वाली पोजीशन पर जाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या स्किल्स रिक्वायर्ड होती हैं, अगर इनको गेन करने में आपका इंटरेस्ट है कि यार मैनेजमेंट स्किल्स क्या होती है, मैनेजर ट्रेनिंग क्या होती है, कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे हम अपनी बेटर करें जिससे कि हम किसी भी लीडरशिप स्किल पर आसानी से जा सकें, किसी भी लीडरशिप वाली पोजीशन पर हम आसानी से जा सकें। अगर ये स्किल गेन करने में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर एट, टाइटल आता है एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट कोर्स 2021। दोस्तों लर्न विदाउट कोडिंग। सो दोस्तों अगर आपको एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट करनी है, मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप करना है, बनाना है खुद का, वो भी बिना किसी कोडिंग के, बिना ये चिंता करे कि आपको प्रोग्रामिंग आती है या नहीं, आप एंड्रॉयड ऐप बना सकते हैं। अगर ये जानकारी लेने में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर नाइन, टाइटल आता है दोस्तों club house app, master club house for marketing and connecting. So दोस्तों अगर आप क्लब हाउस ऐप का यूज़ करना चाहते हो, आज की डेट में काफ़ी ट्रेंडिंग चल रही है ये ऐप, अगर इसका यूज़ करके आपको सोशल मीडिया मार्केटिंग करना है या फिर मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग करनी है आपको इसका यूज़ करके, तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है बिल्कुल फ्री में इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर टेन, टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है thirty nine travel tips to make your travel more enjoyable. एक घंटे में आपको ये सारी चीज़ समझाई जाएंगी कि, कि कैसे आप अपने ट्रैवल ट्रिप्स को बहुत ज़्यादा एंजॉयबल बना सकते हैं। अगर ये नॉलेज गेन करने में आपका इंटरेस्ट है, आपको ट्रैवल में इंटरेस्ट रहता है, तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है। चलते हैं दोस्तों हमारे अगले कोर्स की तरफ। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर इलेवन, टाइटल आता है become a web designer H T M L and C S S for beginners. So दोस्तों अगर आपको एक वेब डिज़ाइनर बनना है और आप बिगिनर लेवल से स्टार्ट करना चाहते हो या फिर आप एक बिगिनर हो और आपको H T M L and C S S सीखने में इंटरेस्ट है, तो ये कोर्स आप बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते। काफ़ी बढ़िया कोर्स है और आपको इसमें ज़रूर एनरोल करवाना चाहिए। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स में बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। मूव करेंगे हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर ट्वेल्व, टाइटल आता है data visualisation and data wrangling master class with Python. So दोस्तों अगर आपको डेटा साइंस, डेटा विजुअलाइजेशन वाली फील्ड में इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से आपके पास सेवनटीन आवर्स का टाइम बचा है अगर आपको इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाना है तो। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों।
एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर थर्टीन, टाइटल आता है यहाँ पर T shirt design master class in Photoshop, sell your T shirt. So दोस्तों अगर आपको अडोबे फोटोशॉप का यूज़ करके टी शर्ट डिज़ाइनिंग वाला काम करना है और आपको इसको बहुत बढ़िया तरीके से सीखना है कि कैसे आप किसी भी टी शर्ट पे बढ़िया से बढ़िया डिज़ाइन बना सकते हैं, अगर ये नॉलेज गेन करने में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर फोर्टीन, टाइटल आता है machine learning from basics to advance. तो दोस्तों अगर आपको मशीन लर्निंग सीखने में इंटरेस्ट है तो इस कोर्स को बिल्कुल भी मिस मत करना, because यहाँ पर आपको बिल्कुल एक बेसिक लेवल से स्टार्ट करते हुए एडवांस लेवल तक लेके जाएंगे। साथ ही में इंक्लूडिंग हैंड्स ऑन प्रोजेक्ट्स पर भी आपको यहाँ पर काम करवाया जाएगा। तो ये कोर्स में आपको काफ़ी बढ़िया रहने वाला है, बहुत अच्छे नॉलेज गेन होने वाली है। अभी के हिसाब से अगर हम टाइम की बात कर लेते हैं तो आपके पास दो दिन का टाइम बचा है बिल्कुल फ्री में इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर फिफ्टीन, टाइटल आता है beginners guide to Android app development step by step. So दोस्तों अगर आपको एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट सीखना है बिल्कुल स्टार्टिंग से बढ़िया तरीके से तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। दोस्तों इस कोर्स में आपको इंस्टॉलेशन से स्टार्ट करके बिल्कुल एडवांस लेवल वाली चीज़ें भी सिखाई जाएंगी, तो ज़रूर एनरोल करवा लेना अगर आपको एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट वाली फील्ड में इंटरेस्ट है तो। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर सिक्सटीन, टाइटल आता है आपका React JS complete guide to front end web development two thousand twenty one. So दोस्तों अगर आपको फ्रंट एंड वेब डेवलपमेंट वाली फील्ड में इंटरेस्ट है और आप रिएक्ट जेएस का रिएक्ट का यूज़ करके कुछ डेवलप करना चाहते हैं, वेब डेवलपमेंट करना चाहते हैं, तो ये कोर्स आप बिल्कुल मिस नहीं कर सकते। और एक बात और बता देता हूँ, काफ़ी डिटेल्ड कंटेंट यहाँ पर अवेलेबल है, आप सामने देख सकते हो बाईस घंटे का on demand video content available है। तो ये कोर्स काफ़ी डिटेल्ड और काफ़ी बढ़िया आपके लिए रहने वाला है, तो बिल्कुल भी मिस मत करना। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर सेवनटीन, टाइटल आता है डेवऑप्स फंडामेंटल्स। सो दोस्तों अगर आपको डेवऑप्स के फंडामेंटल्स की जानकारी लेने में इंटरेस्ट है कि डेवऑप्स का क्या काम होता है, कैसे अलग अलग इन्वायरमेंट्स बनती हैं, कैसे सी आई सी डी काम करता है, कैसे जेनकिंस काम करता है, अगर आपको इन्वायरमेंट्स, डिप्लॉयमेंट, इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में ज़रूर एनरोल करवाना। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर एटीन, टाइटल आता है a guide on how to use Slack. So दोस्तों अगर आप ये सीखना चाहते हो कि यार स्लैक ये काफ़ी यूज़ होता है ऑर्गेनाइजेशंस में कि स्लैक को कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे बेटर कम्युनिकेशन कर सकते हैं स्लैक का यूज़ करके, कैसे स्लैक पर चैनल्स बनाए जाते हैं, कैसे स्लैक पर कॉलिंग होती है, मैसेज होते हैं, कैसे फाइल्स को शेयर करा जाता है, कैसे चैनल्स को हम मैनेज कर सकते हैं। अगर ये सारी जानकारी गेन करने में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है बिल्कुल फ्री में इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 19, टाइटल आता है scratch programming coding for kids. So दोस्तों अगर आप कोडिंग फॉर किड्स ये किसी को अपने जानकारी में गिफ्ट करना चाहते हैं इस कोर्स को, तो आप उनको एनरोल करवा के दे सकते हो बिल्कुल फ्री में, जिससे कि अगर वो छोटे हैं तो स्टार्टिंग कर सके अपनी प्रोग्रामिंग की जर्नी। अगर आपको इसमें इंटरेस्ट है तो आप हेल्प कर सकते हैं किसी के। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 20, टाइटल आता है AWS certified cloud practitioner crash course. So दोस्तों अगर आपको AWS certified cloud practitioner वाली चीज़ में इंटरेस्ट है, इसको आप सीखना चाहते हो बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीके में, तो ये कोर्स आपकी काफ़ी मदद करेगा इस पूरे ही प्रोसेस में। और अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है इस कोर्स में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 21, टाइटल आता है 2021 ultimate guide to YouTube channel and YouTube master class. तो दोस्तों अगर आपको YouTube audience growth, content marketing या फिर यूट्यूब के रिगार्डिंग कोई भी नॉलेज गेन करने में इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं कि यूट्यूब चैनल पर क्या चीज़ करी जाती है, क्या पूरा प्रोसीजर रहता है, ये सारी चीज़ें आपको इस कोर्स में डिस्कस करवा दी जाएंगी। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 22, टाइटल आता है Python and Flask demonstration practice course. तो दोस्तों अगर आपको पाइथन एंड फ्लास्क सीखना है कि कैसे इनको बेस्ट तरीके से यूज़ कर सकते हैं, अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 23, टाइटल आता है passive income one hour course to guide your financial path. So दोस्तों अगर आपको फाइनेंशियल दिक्कत आती है या फिर आप एक सोर्स जनरेट करना चाहते हो कि यार पैसिवली मैं कैसे इनकम क्रिएट कर सकता हूँ, जो मैं प्राइमरी काम कर रहा हूँ वो तो ठीक है, लेकिन इसके अलावा मैं क्या सोर्सेज से पैसे जनरेट कर सकता हूँ, अगर ये नॉलेज गेन करने में इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 24, टाइटल आता है फोटोशॉप फॉर बिगिनर्स। तो दोस्तों अगर आप फोटोशॉप वाली फील्ड में एक बिगिनर हो या फिर स्टार्ट करना चाहते हो तो आप इस कोर्स में ज़रूर एनरोल करवा लेना। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 25, टाइटल आता है information gathering phase one of cyber security. So दोस्तों अगर आपको साइबर सिक्योरिटी वाली फील्ड में इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में इंफॉर्मेशन गैदरिंग वाले फेज के रिगार्डिंग नॉलेज गेन कर सकते हैं कि साइबर सिक्योरिटी में इंफॉर्मेशन गैदरिंग वाला प्रोसेस कैसे होता है, कैसे इसको अच्छे तरीके से हम कर सकते हैं। अगर इस नॉलेज को गेन करने में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है।
चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 26, टाइटल आता है copy writing make money from home writing words. So दोस्तों, अगर आपको कंटेंट मार्केटिंग या फिर कॉपी राइटिंग वाली फील्ड में इंटरेस्ट है और आप कुछ वर्ड्स राइट करके कॉपी राइटिंग करके घर बैठे पैसा कमाना चाहते हो और इस स्किल को आप गेन करना चाहते हो और सीखना चाहते हो कि क्या-क्या तरीके होते हैं कॉपी राइटिंग से आप कैसे बढ़िया तरीके से अच्छे पैसे कमा सकते हो, अगर ये नॉलेज गेन करने में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास 2 दिन का टाइम बचा है एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं दोस्तों हमारे अगले कोर्स की तरफ। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 27, टाइटल आता है यहाँ पर डिजिटल करेक्टर डिजाइन क्रिएशन। तो दोस्तों अगर आपको ग्राफिक डिजाइनिंग में इंटरेस्ट है या फिर डिजिटल करेक्टर डिजाइन क्रिएशंस में इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 28, टाइटल आता है दोस्तों startups and innovation A B testing of KPI with lean startups. तो दोस्तों अगर आपको स्टार्टअप में इंटरेस्ट है, स्टार्टअप एंड इनोवेशंस वाली फील्ड में इंटरेस्ट है और आप इससे रिलेटेड नॉलेज गेन करना चाहते हैं कि क्या होती है केपीआई, क्या होता है डेटा और क्या होती है ग्रोथ मैट्रिक्स, अगर इसके रिगार्डिंग नॉलेज गेन करने में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से आपके पास 2 दिन का टाइम बचा है इस कोर्स में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 29, टाइटल आता है आपका SEO strategy 2021 how to rank your website. So दोस्तों अगर आपको सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन वाली फील्ड में इंटरेस्ट है और इसके रिगार्डिंग आप नॉलेज गेन करना चाहते हैं कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के थ्रू कैसे आप अपनी वेबसाइट को नंबर 1 रैंक करवा सकते हैं तो आप इस कोर्स में ज़रूर एनरोल करवा लेना। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 30, टाइटल आता है natural language processing real world projects in Python. So दोस्तों अगर आप नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग वाली फील्ड पर काम करना चाहते हो, साथ ही में रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट्स पर काम करना चाहते हो इन पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से आपके पास 10 घंटे का टाइम बचा है इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 31, टाइटल आता है digital marketing strategy 2021 start from scratch. So दोस्तों अगर आप डिजिटल मार्केटिंग वाली फील्ड में इंटरेस्ट रखते हो और इसको बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करना चाहते हो कैसे आप बढ़िया तरीके से डिजिटल मार्केटिंग कर सकते हैं, अगर ये जानकारी में स्ट्रैटेजी को गेन करने में, नॉलेज को गेन करने में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 32, टाइटल आता है business 101 real world lessons they don't teach in school. So दोस्तों अगर आपको बिजनेस फंडामेंटल्स, बिजनेस के रिगार्डिंग नॉलेज गेन करने में इंटरेस्ट है कि क्या चीज़ें होती है रियल वर्ल्ड में, बिजनेस कैसे काम करता है, अगर ये नॉलेज गेन करने में आपका इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 33, टाइटल आता है यहाँ पर ultimate Python boot camp for data science and machine learning. So दोस्तों अगर आपको पाइथन की हेल्प से data science and machine learning वाली फील्ड पर काम करना है तो आपको ये नॉलेज यहाँ पर बहुत ही बढ़िया तरीके से डिलीवर कर दी जाएगी। अगर आपको इंटरेस्ट है इस पर्टिकुलर फील्ड में तो आपको इस कोर्स को मिस नहीं करना चाहिए। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 34। टाइटल आता है यहाँ पर accounting 101 the learn the proper year and financial close. So दोस्तों अगर आपको अकाउंटिंग में इंटरेस्ट है और आप जानकारी लेना चाहते हो कि फाइनेंशियल क्लोज क्या चीज़ है, इसको कैसे करा जाता है, तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 35। टाइटल आता है reporting financial results when earnings are disappointing. So दोस्तों अगर आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट या फिर फाइनेंशियल रिपोर्टिंग वाली फील्ड में इंटरेस्ट है तो इस कोर्स की मदद से आप इस नॉलेज को गेन कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है बिल्कुल फ्री में इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं दोस्तों हमारे अगले कोर्स की तरफ। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 36। टाइटल आता है not for profit accounting charities college and health care. So दोस्तों अगर आपको ऐसे इंस्टीट्यूशन के रिगार्डिंग जानकारी लेने की वहाँ पर अकाउंटिंग किस तरह से करी जाती है जो कि नॉट फॉर प्रॉफिट होते हैं, तो इस कोर्स की मदद से आप ये जानकारी गेन कर सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 37। टाइटल आता है पार्टनरशिप इनकम टैक्स। सो दोस्तों अगर आप फॉर्म 1065 के रिगार्डिंग नॉलेज गेन करना चाहते हैं कि पार्टनरशिप में इनकम टैक्स कैसे फाइल करा जाता है, तो इस कोर्स की मदद से आप इस इस नॉलेज को बहुत आसानी से गेन कर पाएंगे। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 38। टाइटल आता है वेव अकाउंटिंग 2020। सो दोस्तों अगर आप वेव अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग नॉलेज गेन करने में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 39। टाइटल आता है Xero not for profit organisation. So दोस्तों अगर आप अकाउंटिंग एंड बुक कीपिंग में ज़ीरो सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग नॉलेज गेन करना चाहते हैं कि नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के लिए ये कैसे काम करता है, कैसे यूजफुल रहता है, तो इस कोर्स की मदद से आप इस नॉलेज को गेन कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 40। टाइटल आता है individual income tax form 1040 comprehensive problem. So दोस्तों अगर आपको इंडिविजुअल इनकम टैक्स फॉर्म 1040 के रिगार्डिंग नॉलेज गेन करने में इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 41। टाइटल आता है starting affiliate and digital marketing right now. So दोस्तों अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग करना सीखना है या फिर एफिलिएट मार्केटिंग से कैसे आप अर्निंग कर सकते हो, अगर इन दोनों ही नॉलेज को गेन करने में आपको इंटरेस्ट है और आप इसमें अभी तक स्टार्ट नहीं किया, स्टार्ट करना चाहते हो, तो ये कोर्स आपकी काफ़ी मदद कर सकता है। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए।
मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 42, टाइटल आता है Ruby boot camp 100 hands on exercises. तो दोस्तों अगर आप रूबी पर काम करना चाहते हैं जहां पर आपको 100 हैंड्स ऑन एक्सरसाइजेज भी कराई जाएंगी तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है। चलते हैं दोस्तों हमारे अगले कोर्स की तरफ। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 43, टाइटल आता है फेमा 1999। सो दोस्तों अगर आप फेमा के रिगार्डिंग नॉलेज गेन करना चाहते हैं तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास 2 दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। हेलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हमारे, मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 44 एंड टाइटल आता है agile what is real agile part 1 understand real agile. So दोस्तों अगर आपको अजाइल के रिगार्डिंग नॉलेज गेन करने में इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हो बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से आपके पास 11 आवर्स का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 45, टाइटल आता है SQL for data analysis and data science in 2021। So दोस्तों अगर आपको सीक्वल का यूज़ करके डेटा एनालिसिस या फिर डेटा साइंस पर काम करना है तो ये कोर्स आपके लिए काफ़ी बढ़िया रह सकता है। एंड अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। चलते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ दोस्तों। एंड इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 46, टाइटल आता है A Z five hundred Microsoft Azure security technologies practice test. तो दोस्तों अगर आप माइक्रोसॉफ्ट एज्यूर के सिक्योरिटी टेक्नोलॉजी वाले प्रैक्टिस के सर्टिफिकेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस कोर्स की मदद ले सकते हैं सर्ट प्रैक्टिस टेस्ट को अटैम्प्ट करने के लिए। और अभी के हिसाब से आपके पास 2 दिन का टाइम बचा है इस कोर्स को बिल्कुल फ्री में एनरोल करवाने के लिए। और आज की वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही। आई होप कि वीडियो आपको काफ़ी बढ़िया लगी होगी एंड ये कोर्सेज आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेंगे। अगर हाँ तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को SUBSCRIBE कर देना एंड बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करना, जिससे ऐसे ही नई वीडियोस को नोटिफिकेशन अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। And thank you for watching this video. Have a nice day, keep rocking, bye bye. मिलते हैं हम अगली वीडियो में। Till then stay healthy, stay safe.